करता हूं इंडिया न्यूज की हमारी खास पेशकश में। दोस्तों, जिस प्रकार से बीमारियां बढ़ती जा रही है उतनी ही दिक्कत लोगों की बढ़ती जाती है। वातावरण आजकल का बदलाव में है और कहीं ना कहीं हर मनुष्य कहीं ना कहीं बीमारियों से घिरा हुआ है। उन्हीं में से एक बीमारी है बहरापन की। जी हाँ, ये एक ऐसी बीमारी है जो भी जिस इंसान को लग जाती है कहीं ना कहीं अपने आप से अलग महसूस करता है, क्योंकि बहरापन की बीमारी की वजह से न तो वो ठीक से सुन पाता है और उसी की वजह से बाकी के कार्य में भी उनका मन नहीं लगता है। लेकिन डरने की कोई संभावना नहीं है। इसी बीमारी को दूर करने के लिए हमारे साथ जुड़ गए प्रवीण भाई सुराना। प्रवीण भाई, आपका बहुत बहुत स्वागत है इंडिया न्यूज में।
प्रणाम, नमस्ते। मुझे बहुत ही गौरव और सम्मान का अनुभव हो रहा है आज इंडिया न्यूज़ के सामने इंटरव्यू देते हुए, बताते हुए अपनी बात।
जी।
संसार की बहुत बड़ी समस्या का अंत हो चुका है, वो है कान में सुनने की, समझने की और बहरेपन की। मनुष्य जाति का जब से अभ्युदय हुआ है तब से कान की समस्याएं तो रही थी, पहले कम रही होगी, अब ज़्यादा है। बहरापन तो मुझे याद है, मैं बहुत बचपन में था तब भी गांव में बहरे गूंगे होते थे, परंतु आज बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। आज क्या हो गया, टीवी आ गई है, वीडियो आ गए हैं, कुछ मोबाइल आ गए हैं, कुछ पॉल्यूशन हो गया है, कुछ दवाइयाँ आ गई है, कुछ प्रोसेस ऐसी आ गई है जो मनुष्य पर हावी होती जा रही है। और वो पांचवी इंद्रिय जो कर्मे जो है, पांचवी इंद्रिय हमारी कर्ण इंद्रिय, उसको डिस्टर्ब करती जाती है। बहरापन एक अलग सब्जेक्ट है, बिल्कुल कंप्लीटली Deafness, और कम सुनना एक अलग सब्जेक्ट है, और उसके बाद में कम सुनना कम समझना वो अलग सब्जेक्ट है।
हम्म, हम्म।
आगे से सुन पाना समझ पाना अलग सब्जेक्ट है, पीछे से नहीं सुन पाना समझ पाना अलग सब्जेक्ट है। और ये बात आपको आश्चर्य होगी कि मनुष्य जाति का जब से अभ्युदय हुआ है तब से इसकी प्रॉब्लम बहुत भयंकर थी और ये इसको नॉन क्योरेबल डिजीज़ में डाल दिया गया था कि इसका कोई क्योर नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
इसीलिए बहरे मूंगों की स्कूलें चालू हुई। मध्य युग में क्या हुआ कि कोई साइन लैंग्वेज डेवलप की तो बहरे मूंगे इशारों से बात करने लगे। हमारा बारा आया पचास वर्ष के पहले से। मुझे तो लगता है मुझे जन्म से इंट्यूशन होने लगा था, बड़ा हुआ मेरे को डॉक्टर्स ने मुझे एक ऐसी घुटी दी होगी, मुझे मालूम पड़ गया कि बहरापन और कान के बहरापन और कान के रोग क्योरेबल है और उसके लिए बहुत बड़ी दवाइयाँ या ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं है, कोई ऑपरेशन नहीं, कोई सर्जरी नहीं, कुछ भी नहीं है। इन पचास वर्षों में या उससे भी ज़्यादा पीरियड में सचमुच देखा जाए तो लाखों व्यक्ति मेरे हाथ से निकल चुके हैं।
और मैंने ट्रीटमेंट किया है और मेरा मानना यह है कि लगभग केस फेल नहीं होते हैं।
जी।
आप आश्चर्य के जन्म का बहरा व्यक्ति सुन सकता है। मेरे पास में आते हैं कि सर मारो बालक जन्मती बहरो छे मटी जैसे कारण के हूँ जहाँ गई थी वहाँ डॉक्टर ने यह कहा कि जब मैं सुनाई नहीं देगा, बहरा मूंगा हो चुका है और इसीलिए बेचारा सुन नहीं पा रहा है।
जी।
तो मैंने कहा एक घंटे में सुन पाएगा। तो बोले क्या बात करते हैं सर। और मुझे ऐसा लगता है कि वो लोग मुझे संशय की दृष्टि से देखते हैं। हम बहुत समझाने की चेष्टा करते हैं, आप चिंता मत करिए, आप हमारे सेंटर पर आइए, कान में डालने की दवाई है, खाने की दवाई है, केमिकल प्रोसेस से वो सुनने लगेगा। और सुनते हैं, और जो लोग सुने हैं उनके वीडियो ऑडियो मैंने यूट्यूब और गूगल पर इसलिए डाल दिए हैं कि आपको ये विश्वास हो जाए सोशल मीडिया से कि बहरापन मिट सकता है।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
अरे हुआ क्या कि मेरे ये करीबन हजारों की संख्या में वीडियो डालने के बावजूद एक सरकारी एजेंसी ने मुझे लिखा कि क्या प्रमाण है कि ये वीडियो सत्य है, बनाए हुए नहीं है। अरे मैंने कहा भैया एक दो वीडियो बन सकते हैं, पचास हज़ार वीडियो कैसे बनेंगे?
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
फिर भी उसने कहा कि इसे नॉन क्योरेबल डिजीज़, तो आप कैसे कह सकते हैं बहरापन मिट सकता है?
हम्म हम्म।
परंतु मेरे यहाँ तो रोज़ का प्रोसेस है, एक घंटे में एक कान, दूसरे घंटे में दूसरा कान रेडी हो जाता है।
जी जी।
कान में डालने की दवाई होती है, खाने की दवाई होती है। फिर मैंने काम करते करते सोचा कि यार साइंस एंड टेक्नोलॉजी पूरी बदल चुकी है, मैंने दुनिया में एक नया विक्रम स्थापित कर दिया है, तो क्यों नहीं उसको और व्यवस्थित किया जाए।
हम्म। बिल्कुल।
तो मेरा जन्म सिद्ध अधिकार था homeopathy, मेरी हॉबी थी, तो मैंने कुछ homeopathy डॉक्टर्स हायर किए, तैयार की, बच्चों को तैयार किया, पूछा, पढ़ाया और इस विषय में और तैयार किया।
हम्म। हम्म।
उनको मैंने कहा आप homeopathy ढंग से भी साथ में दवाइयाँ दो कि जिससे कान में सड़ान है तो आप मिटाओ, बहरापन मिटाना अलग बात है, सड़ान मिटाना तो आपका काम होगा।
हम्म हम्म हम्म।
कान के अंदर दर्द हो रहा है तो दर्द तो मेडिसिन से भी मिट सकता है।
हम्म।
हर जगह जादू नहीं चलता है, जादू होता ही नहीं है मेडिकल लाइन में, जादू जादू करना बहुत बुरी बात है।
बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसा है कि जब मैं कहता हूँ कि पूरा विज्ञान और टेक्नोलॉजी बदल चुकी है, आप विश्वास करिए, नसें सूख जाने से आया हुआ कान का तमाम प्रकार का बहरापन बिना मशीन बिना ऑपरेशन के बहुत बढ़िया से ठीक किया जा सकता है, सुनने की क्षमताएं बढ़ाई जा सकती है और बढ़ रही है। देखिए जन्म का बहरा, आपको आश्चर्य होगा जन्म का बहरा कैसे हो सकता है सर? तो जन्म के बहरे कितने प्रकार के होते हैं? माँ के गर्भ से, माँ के गर्भ से पानी घूम जाने से, जन्म के बाद में डॉक्टरों द्वारा पेटी में रखने से, सर्दी लगने से, खुद के केमिकल चेंजेस से, अन्य कारणों से, अज्ञात कारण होते हैं उसमें। पर यार आश्चर्य की बात तो यह है कि ये सारे के सारे खेल तो अलग-अलग ढंग से बताएंगे, परंतु हमारा तो एक ही प्रोसेस सबको कैसे ठीक कर रहा है, इसका मतलब रोग है ही नहीं है।
तो बड़ा ये बात, ये भी एक प्रश्न खड़ा हो जाता, रोग नहीं है तो बाकी के लोग कैसे भोग रहे हैं। तो मैंने क्या किया, राजस्थान के अंदर शांति स्कूल में Deaf and Deaf and dumb school के अंदर एक प्रोग्राम किया। मैंने, उन्होंने बुलाया था मुझे प्रोग्राम के लिए चार छः बच्चों के ऊपर, पर जब उनको मालूम पड़ा ऑथेंटिसिटी के लिए तो उन्होंने उस समय की टीवी न्यूज़ वाले और सब लोग बड़े क्यूरियसिटी से आ गए और उन्होंने तो ये समझा कि आज हुरिया करेंगे।
जी।
और मुझे डेढ़ सौ बच्चे दिए गए, तो उसमें उनके सरकारी कर्मचारी थे, कुछ कांग्रेसी थे, कुछ भाजपा वाले थे, और वातावरण इतना तीव्र बना दिया गया कि डेढ़ सौ बच्चों को कैसे ठीक करेगा।
हम्म।
तो हमने उसके कान में दवाई डाली, बच्चों को सुनवाया, बुलवाया और ओम बुलवाया।
हम्म। हम्म। हम्म।
और यहाँ तक कि उनके एक डीन है, उसके सारे वीडियो बने हुए हैं, और इसमें शायद उस समय किसी टीवी मीडिया ने, वी टीवी, ई टीवी ने उसको जोरदार शूट किया और पूरे देश में अलग अलग भाषाओं में चलाया।
जी। हम्म।
वो आए थे इसलिए कि इसका प्रतिविरोध करने के लिए, पर जो कि सारे के सारे बच्चे सुन रहे हैं तो बड़े खुश हो गए।
हम्म। हम्म।
वहाँ का वातावरण इतना तीव्र था उस समय, सुनने का, लोगों का समझने का पूरा दिन मुझे लगा। तो ये लोगों का, और फिर उन्होंने मुझे बहुत बढ़िया से सर्टिफिकेट बना के दिया कि सर आपने ज़बरदस्त कर दिया है।
जी जी।
मैंने कहा कि ये कार्य सभी स्कूलों में होना चाहिए, मुझे बुलाना चाहिए, मेरा काम है, मैं उसके पैसे नहीं लूँगा, फ्री करता हूँ Deaf & dumb स्कूलों के प्रोग्राम।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। जी जी।
पर ऐसा ही है, वहाँ पर भी प्रोफेशनलिज्म ज़्यादा है, फिर अपनी सब्जेक्ट पर आ जाते हैं। जन्म का बहरापन मिट सकता है,
हम्म हम्म।
बीच में किसी कारण से आया हुआ बहरापन मिट सकता है, चोट से आया हुआ बहरापन मिट सकता है, चोट लगने से।
जी। हम्म।
अच्छा, सर्दी खांसी से आया हुआ बहरापन मिट सकता है, सडन Deafness जिसका कोई कारण नहीं है वो मिट सकता है।
हम्म। हम्म हम्म
अच्छा, कम सुनना ठीक हो सकता है, उम्र के कारण से आया हुआ बहरापन ठीक।
हम्म
अभी मेरे पास में नया एक बहुत ही बढ़िया प्रयोग आया था, ऐसे तो मैंने कई प्रयोग किए हैं परंतु नया ताज़ा बहुत बढ़िया था। तो मैं जन्म के बहरों की ट्रीटमेंट कर रहा था, बीच के मध्य वालों के कर रहे थे, मेरे साथ में मेरे कलीग विनोद भाई थे, बहुत बढ़िया काम कर रहे थे, वो सबको एक एक ढंग से हैंडलिंग कर रहे थे।
जी। जी।
वहाँ एक सौ वर्ष के व्यक्ति आए जो कबीरपंथी है, उसका वीडियो भी बहुत बढ़िया उतारा गया था।
हम्म हम्म।
उन्होंने सौ वर्ष का आदमी कैसे चलता हो कल्पना करिए, हिम्मत करके आए, वो संत थे। उन्होंने कहा कि मुझे सुनना है, समझना है, और मशीन लगी हुई थी, मशीन भी नहीं चल रही थी। मैंने कहा दादा मशीन भी निकल जाएगी और सुन पाओगे। आश्चर्य हो रहा था, पर वो एक घंटे के प्रयत्न से सुनने लगे और उन्होंने बहुत ही बढ़िया आशीर्वाद दिए, और वहाँ भी मीडिया ने इसको बहुत बढ़िया से एजेंसी उसका एक्सपोजर दिया।
जी जी। बिल्कुल।
तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि मेरी बात में कोई अविश्वास नहीं करे, ये प्रोग्राम बिल्कुल सत्य है, सरल है, सीधा है, बहरापन मिट सकता है, सुनने की क्षमताएं बढ़ सकती है और पूरा का पूरा ट्रेनिंग प्रोग्राम हो सकता है।
हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। जिस प्रकार से आपने बताया कि अलग-अलग प्रकार से बहरापन आता है, कभी गर्भ से, कभी बचपन से, कभी एक्सीडेंटल होता है, कभी बड़ा होके होता है, तो कभी कोई रीज़न ही नहीं मिलता है, तो इन सब की ट्रीटमेंट एक ही प्रकार से आप करते हो या अलग-अलग ट्रीटमेंट रहती है?
हाँ, मूल तो मेरी एक रीसर्च मेडिसिन है, और वो मैंने उसका पेटेंट ट्रेडमार्क लिया है, उसका प्रयोग करते हैं, परंतु उसके बाद में homeopathy डॉक्टरों का सब सहयोग लिया जाता है, एक्सपर्ट डॉक्टर्स रखे जाते हैं, उसको एक पैथी में जोड़ दिया गया है, क्योंकि नहीं तो दुनिया क्या कहेगी मैजिक रेमेडी एक है, ये तो जादू कर रहा है, और ये जादू है ही नहीं भैया, सीधा इलाज है, उसको इलाज करने दीजिए नहीं।
जी। हम्म हम्म हम्म। जी। जी।
दो तरह की बातें हैं, एक तो जादुई दवाई बेचना, जादुई इलाज करना, लोगों को मूर्ख बनाना, एक वो गलत है, एक इलाज करना, तो हम लोग इलाज कर रहे हैं।
जी। जी जी जी।
इसके अंदर जन्म के बहरे भी आ सकते हैं, बूढ़े भी आ सकते हैं, जवान भी हो सकते हैं, किसी कारण से भी बहरापन हो सकता है, मिट सकता है। फिर उसके बाद में कान में फंगस हो गया हो, टिनीटस का इलाज संसार में कहीं नहीं है ऐसा माना जाता है।
हम्म हम्म
तरह तरह की आवाज़ें, हम उसके एक्सपर्ट हैं।
जी।
लगभग आजकल तो नई दवाइयाँ ऐसी शोध ली हमने कि जब प्रोसेस के दरमियान ही ठीक हो जाता है, पर उसको कहते हैं नहीं एक घंटे में मिट गया ये मत मानना, तू बाकी का प्रोसेस पूरा करवाना।
तो ये प्रोसेस कितने टाइम चलती है और क्या क्या करना रहता है?
सर सचमुच तो यह है कि किसी का दरवाज़ा दस घंटे से या दस दिन से या दस महीने से या कई बरसों से बंद है, आप खोलोगे तो रहने जैसे बनाओगे ना।
जी। हम्म। हम्म।
तो कान की भी यही बात है, कान को मैं ठीक करता हूँ, सुनने लायक बनाता हूँ। सुनना बहुत बड़ी बात है, पर सुन के समझना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि सुनने का मतलब क्या हुआ है, सुनी हुई चीज़ को सुन के जवाब देने का मतलब सुनना होता है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म
मतलब जैसे अभी जर्मनी में बोलेंगे तो कुछ नहीं समझ में आएगा कि शब्द नहीं है, परंतु जैसे ही आप हिंदी या गुजराती में बोलेंगे समझ जाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो सुनने की क्षमताएं बढ़ाने का तरीका यह है कि उन्हीं चीज़ों का रिपीटेशन किया जाए। तो हम लोग रिपीट थेरापी करवाते हैं, रीडिंग थेरापी करवाते हैं, स्पीच थेरापी नहीं, स्पीच थेरापी बहरे मूंगों को होती है, लिप्स रीडिंग करते हैं, और हम लोग वर्ड थेरापी कराते हैं।
हम्म। जी। जी। हम्म। करेक्ट।
तो बड़ा लोगों का बड़ा आश्चर्य होता है कि सर वर्ड थेरापी का मतलब सुन के समझाएंगे।
हम्म हम्म।
मैंने कहा तो सुने हुए शब्दों को सुन के समझाने का मतलब भी होता है।
हम्म।
दूसरी बात, हमारी परीक्षाएं तब होती है जब सचमुच जन्म के बहरे मूंगे बच्चों को जब वो आठ बरस का, दस बरस का, पंद्रह बरस का, बीस बरस का, पचास बरस का लेके आता है, तब
हम्म हम्म।
मैंने कहा भाई सुनवा तो दिया, बुलवाने के लिए हमारे थेरापी का यूज करो तो आपका फ़र्क पड़ेगा, और फ़र्क पड़ता है।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा जी जी।
अच्छा, दूसरी बात यह है कि कान के बारे में हम लोग क्या कहते हैं, आप मुझे कान दीजिए मैं आपको नया जीवन देता हूँ।
हम्म
कौन कि पूरा के पूरे कान के सब्जेक्ट में मेरा मानना यह है कि बहुत कुछ करना होता ही नहीं है।
हम्म हम्म।
तीन घंटे में पूरा प्रोसेस करके देते हैं, फिर दवाइयाँ देते हैं। उसके बाद में हम लोग जानबूझ को एक अनलिमिटेड अनवांटेड गारंटी देते हैं, उसको गारंटी वारंटी कर कि बेटा ये सर्विस है, तुम घबराना मत, बहरापन का इलाज कहीं नहीं है, तुम वापस हमारे पास ही आना, चिंता मत करो, हम बार बार पैसे लेने का ठगने का काम नहीं करेंगे।
हम्म हम्म
बोला हाँ सचमुच सर।
तो हमारा पैकेज जो है वो वैसे देखने वन टाइम पैकेज हमारा महंगा होता है, इक्कीस हज़ार पाँच सौ रुपया, दो पासपोर्ट साइज के फ़ोटो, घर का एक व्यक्ति, तीन घंटे का समय लेके आओ, फिर ट्रीटमेंट करवाओ, ट्रीटमेंट में फ़र्क पड़े तो वो उसको हम समझाते हैं, आगे बढ़ाते हैं।
हम्म हम्म। जी।
जिनको बिल्कुल जीरो जीरो होता है उनको फिर तैयार करते हैं, छोड़ नहीं देते।
हम्म।
जिनको ट्रीटमेंट भाग नहीं लेना हो तो उसको कहते हैं भाई कोई बात नहीं है, ट्रीटमेंट में आपका कटोरा ऐसा होगा तो मैं पानी भरूंगा।
सही बात है। हाँ बरोबर।
जब एक लाख व्यक्ति ठीक हो गए तो एक व्यक्ति कैसे ठीक नहीं होगा? तो कुछ लोग रिजिड होते हैं तो रिजिड को डालते हैं।
अच्छा बिल्कुल बिल्कुल।
खैर अभी बातें और बहुत बहुत सी बातें करते रहेंगे सर।
नहीं नहीं नहीं। जिस प्रकार से आपने बताया कि बिल्कुल ये क्षमता बढ़ सकती है सुनने की, लेकिन इन सबके बीच में किस किस प्रकार कौन सी टेक्निक का आप यूज़ करते हैं?
हाँ।
खास तौर पे कई बार लोगों को ये होता है कि दवाइयाँ खाने से ये ठीक हो जाएगा, कई लोगों को होता है कि ऑपरेशन या सर्जरी करनी पड़ेगी, ठीक है, तो ये सारी असमंजस पेशेंट में हमेशा रहती है, तो क्या इसका प्राथमिक तौर पर इलाज होता है?
बिल्कुल। नहीं सर सचमुच तो देखिए सर्जन के पास जाएंगे तो सर्जरी की बात करेगा, हमारे पास में इसका कोई सर्जरी नहीं होता।
जी जी। बिल्कुल।
देखिए एक्चुअली क्या है, मेडिकल लाइन में एक लॉ बना हुआ है और उसी का मिसयूज़ करते हैं डॉक्टर।
जी। हम्म। हम्म।
वो कहते हैं इससे नॉट क्योरेबल डिजीज़, तू अमेरिका जा, कनाडा जा, जर्मनी जा, मशीन लगाए, ऑपरेशन करा।
हम्म।
वही लोग मेरे पास में आते हैं, हम उसको कान में डालने की दवाई और खाने की दवाई से एक घंटे में सुनता हुआ करते हैं।
जी।
मैं आज ऐसी चैनल में ये कह रहा हूँ, इसका मतलब कितना बड़ा सत्य कह रहा हूँ।
हम्म हम्म।
मतलब ये नहीं है कि कोई संशयात्मक बातें हो रही है।
हम्म हम्म।
और मेरा मानना है, मैंने कई बार यूट्यूब और गूगल के ऊपर उसको खुला कहा है कि राष्ट्र और वैज्ञानिकों का नियम, उनका कर्तव्य है कि उस तरफ देखें, इस रिसर्च को समझें कि सचमुच क्या हो रहा है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
ध्यान ही नहीं देते भाई, सब अपना अपना काम कर रहे हैं।
हम्म हम्म।
बहरापन मिट रहा है तो मिट रहा है, नहीं मिट रहा तो नहीं मिट रहा है।
अच्छा।
सुनने की क्षमताएं बढ़ रही है तो बढ़ रही है, नहीं बढ़ रही है तो नहीं बढ़ रही है।
हम्म।
कुछ किसी को पीड़ा नहीं है।
हम्म हम्म हम्म।
हम लोग कई दिन, कई बार क्या होता है कि ऐसा होता है बैठे हुए हैं, अचानक लोग आते हैं, दुखी हो जाते हैं, तो हम उनको ठीक करते हैं।
हम्म।
अब बताइए क्या करना चाहते हैं?
हम्म। बिल्कुल। अभी खास तौर पे लोगों को ये भी एक हमेशा मन में सवाल उठता है कि अगर मान लो कि कोई एक चीज़ जो टेम्पररी बेस इफेक्टिव हो तो उसके बाद क्या, तो आप जो ट्रीटमेंट देते हैं उसकी असर कितनी लंबी रहती है?
अरे बात तो यही है, परमानेंट इफेक्ट होता है।
<laughs> जी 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 जी।
मतलब हमारे विनोद भाई तो क्या कहते हैं, ठोक के कहते हैं, मेरे साथी है एक बहुत बढ़िया, वो कलीग में काम करते हैं, तो वो क्या कहते हैं कि आ તમારું કાન ચાલુ થઈ ગયું, जिंदगी भर नहीं થાય।
क्या बात है, क्या बात है। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
मैंने कहा यार विनोद सर्दी लग जाएगी, बुखार हो जाएगी तो कान बंद हो जाए तो क्या करो?
क्या बात है,
बोला इलाज से ठीक कर देंगे।
क्या बात है, क्या बात, बहुत बढ़िया।
मतलब क्या है कि जब कान दरवाज़ा खुल गया, चाबी आपके हाथ में आ गई, फिर क्या डरना।
हम्म।
और फिर ये बात यह है कि जन्म का बहरा व्यक्ति यदि दो घंटे तीन घंटे में घंटे भर में सुनने लगता है तो फिर वो क्यों नहीं सुनेगा?
जी। हम्म। सही बात है।
सर कोई भी आदमी बहरा बहरा खुशी नहीं होता है। अच्छा एक और नई बात बताता हूँ।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
आजकल क्या होता है, लोग सर्टिफिकेट लेके आते हैं और ज़्यादातर देखिए मेडिकल का ही काम है, एम्स के सर्टिफिकेट होते हैं।
हम्म।
एम्स में कहते हैं कानमा होल पड़ी गई छे। अभी एक बच्चा आया था, उसने कहा तीन दिन तक, वो बच्चा रोने लगा, बोला नहीं नहीं मैं दवाई नहीं लूँ।
हम्म।
मैंने कहा क्यों भाई? तो बोले तीन दिन तक इसकी शरीर की पूरी की पूरी चेकिंग की, और मैंने कहा कान में गड़बड़ थी तो सर बोला कि नहीं, उन्होंने चेक किया और अंत में क्या कहा, बोला कुछ भी नहीं हो सकता, तुम एक काम करो मशीन लगवा लो, ऑपरेशन करवा लो।
हम्म ओ।
तो वो बच्चा आया, एक घंटे में सुन लिया, मैंने उसका वीडियो यूट्यूब पर डाल दिया है।
हम्म हम्म।
मैंने क्या किया है आजकल ये बड़ी हिम्मत की है, बरसों से क्या कर रहा हूँ, जब से मुझे समझ में आया वो सारा जो भी आशीर्वाद के वीडियो कलेक्ट करते हैं और यूट्यूब और गूगल पर डाल देते हैं और उनका बड़ा सहयोग रहता है।
हम्म हम्म। क्या बात है।
तो यूट्यूब और गूगल तो बड़ा खुला, आप तो जानते हैं, उसमें चाहे सत्य सत्य जो कहना कहो, परंतु मेरी बात सत्य है तो लोग मानते हैं।
बिल्कुल। इस सारी बाबतों को लेकर कहीं ना कहीं जिस प्रकार से आपने जो अपना अनुभव बताया, और बहुत बड़ी बात यह है दर्शक मित्रों की 50 साल, आप समझ सकते हैं 50 साल यानी बहुत बड़ा पीरियड होगा। और 50 साल से आपका जो अनुभव है यानी कई लोगों को ठीक किया गया है, बहुत सारी क्षमताएं बढ़ाई गई है। तो इन सब के बीच में सबसे ज़्यादा आज के तौर पे इस मुद्दे को लेकर पड़कार क्या लगता है? क्योंकि लोगों की मान्यता, लोगों का अंधश्रद्धा, लोगों का डाउट्स, और लोग कहीं ना कहीं, क्योंकि क्या होता है कि जब बड़े लंबे समय तक ये बीमारी चलती है तो लोग क्या करते हैं कि एक से ज़्यादा लोगों को कंसल्ट करते हैं, सब लोग अलग-अलग कहते हैं तो कंफ्यूज हो जाते हैं। ऐसे भी आपने देखे होंगे, तो उनको आप क्या गाइडेंस देना चाहोगे?
सर अभी तो नई बात बताता हूँ।
<laughs>
अभी उनतीस तीस तारीख को मेरी पचासवीं मैरिज एनिवर्सरी थी, तो उसमें सारे मित्र वगैरह हज़ार सैकड़ों की संख्या में बाहर से आए लोग आए, तो मुझे भी आश्चर्य होगा पचास साल हो गए मुझे शादी के।
जी। हम्म। जी।
तो उसी समय कुछ लोगों ने मजाक की कि भैया तूने शादी निभाई है या दवाइयाँ करता है, पचास वर्ष पहले भी दवाई दे रहा था, आज भी दवाई दे रहा है।
हम्म। सही बात है।
आप समझे? तब मुझे मालूम पड़ा कि ये प्रमाण, क्योंकि जब मैरिज एनिवर्सरी हुई तो नक्की हो गया।
हम्म।
सर मैं टूर किया करता था, उस समय मेरा अलग बिजनेस था, तो मेरा हॉबी सब्जेक्ट कहीं नहीं जाता था, मैं रास्ते में भी दवाई देता था।
हम्म। हम्म।
अरे मैंने एयरपोर्ट पर, सिंगापुर एयरपोर्ट पर, अमेरिका में, कनाडा में, जहाँ भी गया खुलेआम ट्रीटमेंट करता हूँ।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी, जी, जी।
और मेरे पास में ये नहीं एक विडम्बना कि ये ऐसा है वैसा कुछ ही नहीं। एक व्यक्ति को सिंगापुर एयरपोर्ट पर मैंने दवाई डाल करके उसको ठीक कर दिया, उसने कहा कि वाह भाई वाह क्या बात है।
हम्म। क्या बात है।
कहने का मतलब यह है सर कि किसी भी चीज़, मेरा एक और मैं बहुत बड़ी बात कहना चाहता हूँ कि बहुत बड़े हॉस्पिटल्स की, बहुत बड़े तामझाम की जरूरत नहीं है, सेवाओं के लिए नहीं है सर।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी।
यदि आपकी ट्रीटमेंट पक्की है, सही है, सरल है, तो आप झाड़ के नीचे भी कर सकते हो।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
सर किसी को बुखार हो गई है तो आप झाड़ के नीचे भी बुखार ठीक कर सकते हो।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, यानी कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि जो नॉलेज की कमी है उनका गैरफायदा उठाया जाता है और इन्हीं को लेके, उन्हीं का आधार बना के कहीं ना कहीं डराया जाता है और उसके बाद लोग शायद थोड़े बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं।
अरे पर पूछिए मत सर, किसी को सर्दी हो गई है और यदि मजाक में हम लोग क्या कहते हैं, डॉक्टर कहता है इसकी चेकिंग कराओ, तो वो लोग जेनेटिक चेंज पर चेक पर आ जाते हैं, जीन्स पर।
जी, जी, जी। जी, जी। हाँ। अच्छा।
अरे सर्दी में जीन्स क्या करेगा?
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। तो
खैर कोई बात नहीं है, homeopathy बेस्ड दवाइयाँ साथ में होने से मुझे बहुत सहारा मिलता है और बहुत ही ज़्यादा मतलब सपोर्ट मिल रहा है मेरी डॉक्टर्स टीम का, मेरे घर का, मेरे मित्रों का, मेरे संबंधियों का, पड़ोसियों का।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। तो कहीं ना कहीं हम्म हम्म। जी जी। हम्म
कई बार तो सर पड़ोसी बेचारे तंग हो जाते हैं क्योंकि इतनी टीम आती है दूसरे घर में जाके बेल बजा, डॉक्टर सुराना, अरे कहते हैं भैया यहाँ नहीं यहाँ है।
हम्म हम्म। जी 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 जी।
कहने का मतलब पत्नी का, पड़ोसियों का नहीं पड़ा, बिल्कुल बिल्कुल पड़ोसियों का बड़ा सहयोग है सर, बिल्कुल सर, मैं उनका आभार मानता हूँ कि वो लोग टॉलरेट कर रहे हैं।
सबसे ज़्यादा सहयोग पत्नी श्री का आपको मिलता है, क्योंकि जिस प्रकार से आपने बोला पचास साल हुए, शादी भी एक दवा है, आप लोग ये भी बता दें लोगों को। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। नहीं, आप जिससे टॉलरेट करते हो, मैं तो कहता हूँ कि ये एक बहुत बड़ा सहभागी बनना भी बहुत बड़ी अच्छी चीज़ है, निमित्त बनना।
नहीं तो
और बड़ा अच्छा लगा ये सुन के कि बहुत सारे अच्छे बच्चे जो सिर्फ इस चीज़ को ये मान रहे थे कि इसका इलाज मुमकिन नहीं है, बहुत सारे लोगों का आपने इलाज किया और कहीं ना कहीं ये प्रूव किया कि बढ़, अ, सुनने की जो क्षमता है वो बढ़ सकती है।
मैं कुछ एग्जाम्पल देना चाहता हूँ, मैं एग्जाम्पल देना चाहता हूँ।
नथिंग is impossible. जी जी जी
बॉम्बे का एक जवान लड़का जो इंजीनियर या ऑफिसर होगा, उसका फ़ोन आया कि सर मेरा सडन कान बंद हो गया है, मुझे तीस स्टेरॉइड के इंजेक्शन देने के बाद में वो बत्तर से बदतर हो गई है।
जी। हम्म हम्म
तो मेरा ये पहलो प्रयोग था कि मैंने कहा बेटा देख, तू अचानक Deafness का मैंने अभी तक बहुत बढ़िया इलाज किया, ऐसा नहीं है, तू आ जा।
हम्म
तो वह हिम्मत करके आ गया।
हम्म हम्म
हमने एक घंटे की ट्रीटमेंट की, एक घंटे में सुनने लगा।
हम्म
तब उसने जो वीडियो दिया वो मार्मिक था।
हम्म हम्म
उसने कहा कि सर दुनिया क्या कर रही है मालूम नहीं है, मुझे क्यों इंजेक्शन दिए गए थे, वो लोग क्या जानते हैं, कुछ नहीं जानते हैं, अब मेरा कान बिल्कुल ठीक है।
जी जी।
एक बच्चा जन्म का बहरा बच्चा, उसको दिल्ली में लेके, ऐसे तो कई बच्चे हजारों के संख्या, तो उसके माता पिता सोचने लगे कि एक घंटे में कैसे सुनने लगा ये बच्चा।
हम्म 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 हम्म।
अच्छा, कुछ बच्चे तुरंत बोलने लगते हैं, तो मैंने समझा हूँ कि तुरंत कैसे बोल सकते हैं, मैं उनको पूछता हूँ, इसका मतलब पार्शियली थोड़ा थोड़ा सुनते थे वो, तभी बोल सकते हैं ना सर।
जी जी जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
वो जो डॉक्टर तो क्या करते हैं सारी, वो माँ बाप ये समझते हैं बिल्कुल Deaf & dumb में है।
बिल्कुल, यानी एक बात तो साफ हो गई, अगर भगवान ने आपको कान दिया है तो छोटी मोटी कोई भी बड़ी पड़कार क्यों ना हो, कहीं ना कहीं सुन तो सकते हो आप। और ये Praveen Surana ने पिछले पचास साल से प्रूव के, प्रूव किया है और एक बहुत बड़ा आशीर्वाद उन बच्चों के लिए भी है जो बचपन से कहीं ना कहीं इस प्रकार का सामना कर रहे हैं। प्रवीण जी, हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आशा रखते हैं कि आगे के समय में आप जो ये लोगों की सुनने की क्षमताएं बढ़ा रहे हो उसमें और सफलता हासिल करो और लोगों के लिए एक आशीर्वाद बनो।
सर मुझे बहुत कुछ कहना है, आपने मुझे बहुत समय दिया, उसके लिए आभार।
जी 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 बिल्कुल
मैं दूसरे इंटरव्यू में बताऊंगा मेरा दिल क्या करता मालूम है, और रात दिन मैं कान के बारे में लोगों को बता रहा हूँ, अवेयरनेस दूँ कि भैया Deafness is a curable disease, Deafness is a improvable disease, बहरापन मिट सकता है, सुनने की क्षमताएं बढ़ सकती है।
बिल्कुल। जी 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 बिल्कुल। ji ji हम्म बिल्कुल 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 बिल्कुल।
हमारा एक लॉ बना हुआ है कि you can not claim कि you will cure the Deafness.
जी जी जी। बिल्कुल बिल्कुल
अरे मैंने कहा भाई क्लेम नहीं कर रहे हम लोग, ट्रीटमेंट कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। और वहां पे वहीं पे तो संभावना क्रिएट होती है।
और बहरापन बिटा रहे हैं, छोड़ो ना शब्द को, हम तो शब्दों के जाल से निकल गए हैं।
जी
हम ये कहते हैं भाई हियरिंग इंप्रूवमेंट कर रहे हैं।
बिल्कुल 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 बिल्कुल।
और जन्म के बहरे बच्चों को बड़ा इंटरेस्ट आ रहा है, बारह बच्चे
तो तो सबसे ज़्यादा मेरा ये मानना है कि जो लोग ये मानते हैं कि कहीं ना कहीं ये क्योरेबल नहीं है, उन्हीं को सबसे पहले सुनने की ज़रूरत है कि ये क्योरेबल है।
बिल्कुल।
तो सौ बात की एक बात सामने आई कि सबसे पहले उन्हीं लोगों को सुनने की आवश्यकता है जो सुन सकते हैं कि ये बीमारी संभव है और इस बीमारी का इलाज मुमकिन है। आशा रखते हैं आप सबको ये एपिसोड पसंद आएगा। अगले एपिसोड में दिखाएंगे कि और किस प्रकार से प्रवीण सुराना अपने अनुभव से लोगों को ठीक कर सकते हैं। हमारे साथ आप सब जुड़ गए, खूब खूब धन्यवाद। नमस्कार।